Hi guys, welcome to Gyanear. दोस्तों आज बात करेंगे neopeptine syrup और ड्रॉप की। काफ़ी लोगों की डिमांड थी, कोई डिमांड कर रहा था ड्रॉप की, कोई कह रहा था सायरप की। तो मुझे लगा कि एक ही वीडियो में दोनों को कवर करूंगा, बहुत आसान भाषा में आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों यहाँ पे बात की जाए नियोपेप्टाइन की, तो रेप्टाकोस नाम की कंपनी इसको बनाती है, जो कि इसका ब्रांड नेम है। इसके अलावा बहुत सारे मार्केट में और भी ब्रांड्स आते हैं जो कि एंजाइम सायरप और ड्रॉप होते हैं। तो ये बेसिकली क्या है, एक एंजाइम है, ठीक है, एंजाइम प्रिपरेशन है, जो कि आपको जाहिर सी बात है आपको खाना नहीं पच रहा तभी देगा डॉक्टर, ठीक है। तो हम बात करेंगे क्या neopeptine syrup की। तो देखो भाई, neopeptine syrup और ड्रॉप दोनों ही काफ़ी पुराने हैं, काफ़ी फेमस हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट होते हैं इनके, तो इसलिए ये चल रहे हैं और आप चाहो तो इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो पहले समझते हैं सायरप के बारे में। देखो 60 एम एल और 100 एम एल का सायरप इसका मार्केट में मिलता है। 60 एम एल सौ रुपये का मिलता है लगभग, 100 एम एल एक सौ पच्चीस या एक सौ तीस रुपये का मिल जाता है। ड्रॉप भी आता है, ड्रॉप जो है दोस्तों 15 एम एल का ड्रॉप आता है, ठीक है, तो जो लगभग लगभग चौरानवे सौ रुपये का मिलता है, ठीक है। इसकी एग्जैक्टली प्राइस नहीं बता रहा हूँ, आप देख लेना कितना है। तो ड्रॉप दो साल से नीचे के बच्चों के लिए होता है और सायरप जो है दो साल से ऊपर के बच्चों के लिए होता है। बच्चा है दो साल से छोटा है आपका बच्चा तो आप उसको ड्रॉप दोगे। अगर वो बड़ा है, दो साल से बड़ा है, तीन साल चार साल का है, तो उसको आपको सिरप देना है। सिक्सटी एम एल का सिरप ले लो या हंड्रेड एम एल का सिरप ले लो। तो जो नियोपेप्टाइन है ये बेसिकली क्या है, एंजाइम है। बात करें अगर इसके कंटेंट्स की, Ingredients की, तो सायरप में क्या है, इसमें अल्फा एमाइलेज है जो कि है हंड्रेड मिलीग्राम और पेपेन है पचास मिलीग्राम। ड्रॉप में क्या पाया जाता है, ड्रॉप में क्या अल्फा एमाइलेज नहीं है, इसमें क्या पेपेन है और इसमें कुछ कार्बोनेटिव ऑयल्स हैं। अल्फा एमाइलेज एंजाइम होता है, उसके साथ में पेपेन डाला गया। पेपेन जो है हमारे भोजन में प्रोटीन होता है, उसको डाइजेस्ट करने के लिए अच्छा माना जाता है। तो जो छोटे बच्चों के लिए ड्रॉप आता है उसमें पेपेन है और कुछ कार्बोनेटिव ऑयल्स हैं। कार्बोनेटिव ऑयल्स क्या होते हैं, जो हमारे मसाले होते हैं। मसाले क्या होते हैं, हम सब्जी में क्या डालते हैं, खाने में क्या क्या डालते हैं भाई, देखो अपन जीरा डालते हैं, सौंफ डालते हैं, इन्हीं को तो कार्बोनेटिव होते हैं, यही तो कार्बोनेटिव्स होते हैं, मतलब मसाले। इनको अगर कंप्रेस करोगे तो इसमें से कुछ ऑयल्स निकलेंगे। सौंफ में से भी तेल निकल सकता है, जीरे में से भी तेल निकल सकता है। इसको मैं बहुत आसान भाषा में बता रहा हूँ, ज़्यादा डीपली नहीं बता रहा हूँ। तो जो भी मसालों में से तेल निकलते हैं, जो डाइजेस्टिव मसाले होते हैं, सब्जी में अपन जीरा इसलिए डालते हैं कि वो खाना पच जाए, तो जो भी डाइजेस्टिव मसाले होते हैं उनके अंदर जो तेल निकलते हैं उनको क्या बोलते हैं, कार्बोनेटिव ऑयल्स। तो इसके अंदर जो तेल डाले गए हैं, ड्रॉप में ऑयल्स डाले गए हैं, डिल ऑयल है, एनिस ऑयल है और कैरावे ऑयल है। तो ये अलग अलग काम करते हैं सारे के सारे। तो मैंने आपको बताया सायरप में पेपेन है और अल्फा एमाइलेज है, जो कि एक डायरेक्ट एंजाइम है जो कि हमारी बॉडी में डाइजेशन करता है। छोटा बच्चा चार पाँच साल का, उसका खाना नहीं पच रहा, उसके लिए है। छोटा बच्चा, उससे छोटा बच्चा दो साल का है, तो उसमें क्या है कि जो कार्बोनेटिव ऑयल्स डाले गए हैं वो उसके लिए सबसे बेस्ट होती है, ठीक है। उसके लिए डायरेक्ट आप एंजाइम प्रिपरेशन नहीं दे सकते, इनडायरेक्ट दिया जाता है। तो अभी बात करते हैं कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया जाता है। दो साल का बच्चा है तो वो दो साल का बच्चा क्या लेता है, दूध पीता है माँ का। तो दूध पीते पीते कई बार उसको क्या उबके आने लगते हैं या उसका पच नहीं पाता है, दस्त लग जाते हैं, पेट में गैस बनने लगती है या उसको पेट में मरोड़ होने लगती है, बच्चा रोता है, पेट दर्द हो रहा है, colic pain होता है, जैसे बोलते हैं आंतों में दर्द होना, तो colic pain हो रहा है छोटा बच्चा दो साल का, उसको अगर आप ये दोगे तो उसको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। होता क्या है, इसमें जो कैरावे डाला गया है, मतलब कि ये कैरावे क्या होता है, एंटीबैक्टीरियल और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी तो रखता ही रखता है, साथ में ये स्टिमुलेट करता है काय को, एपिटाइट को। तो छोटा बच्चा जो कम दूध पीता है, दूध नहीं पीता, रोता रहता है, उसको पच नहीं रहा, तो उसकी भूख बढ़ जाएगी, ठीक है। एनोरेक्सिया में भी इसको दिया जाता है। और इसमें डिल ऑयल है और एनएस ऑयल है, ये क्या करते हैं, गैस को कम करते हैं। जो flatulence की समस्या होती है, बच्चे को जो है गैस बन रही है वो पास हो जाती है, ठीक है। तो बच्चे के केस ही हो गया दो साल का। अब बात करें अगर उसके सायरप की, तो बच्चा पाँच साल का, छः साल का है, तो उसको आपको सायरप पिलाना सुबह शाम पाँच पाँच एम एल। तो ये क्या होता है, बच्चे भी होते हैं कई बार खाना वाना नहीं खाते, उनको भूख ही नहीं लगती, घूमते रहते हैं इधर उधर खेलते रहते हैं, उनको भूख नहीं लगती है, पेट दुखता है, शाम को बैठ के बोलते हैं पेट दुख रहा है, पेट फूल जाता है, या खाना नहीं खब रहा उनसे, खाना पच नहीं रहा है, पोटी सही से नहीं कर रहा है बच्चा प्रॉपर, उसको constipation हो रहा है, कब्ज हो रहा है, ताकत लगा रहा है बच्चा, उसकी जो है लेटरिन नहीं निकल रही है, तो उस कंडीशन में आपको सायरप देना है। तो ये इसके कुछ यूजेस होते हैं, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इंडाइजेशन अपन बोल सकते हैं, सब कुछ मिला के भाई अपच, खाना नहीं पच रहा है तो आपको neopeptine syrup या ड्रॉप लाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये दोनों मैंने आपको बताया। बात करेंगे इसके दोनों के साइड इफेक्ट और दोनों का डोज। तो साइड इफेक्ट ये हो सकता है कि भाई बच्चे को कई बार इसको ज़्यादा लेने से उल्टी वगैरह हो जाए, ऐसा कोई ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं होता है, खासकर ड्रॉप में तो कोई साइड इफेक्ट नहीं, क्योंकि वो नेचुरल उसमें कार्बोनेटिव ऑयल्स डाले गए हैं। जो सायरप है उसके थोड़ा बहुत क्या होता है उल्टी वगैरह हो जाए, भारीपन लग सकता है थोड़ा सा, ठीक है। तो ये इसके साइड इफेक्ट होते हैं बच्चों में खासकर, वैसे तो बहुत कम होते हैं, ना के बराबर साइड इफेक्ट होते हैं। बात की जाए इसके डोजेस की, देखो भाई चाहे आप ड्रॉप लो चाहे सिरप लो, आपको जो है सायरप पाँच पाँच एम एल सुबह शाम दे सकते हो, और जो छोटा बच्चा है उसको आप चार चार बूंद पाँच पाँच बूंद सुबह शाम दे सकते हो। ये इसका नॉर्मल सा डोज होता है। तो ये होता है दोस्तों नियोपेप्टाइन, और आप देख रहे थे gyanear, मैं हूं शिवम। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले ऐसे ही इंटरेस्टिंग मेडिकल वीडियोस देखने के लिए, और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक भी करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।